First Byte की खबरें लगातार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं। इस खबर के प्रायोजक है जैना ज्वेलर्स, आबुलेन, मेरठ।
नमस्कार, मैं हूं रवि शर्मा और आप देख रहे हैं First Byte dot T V. Uttar Pradesh निकाय चुनाव के दूसरे चरण का मतदान आज शाम छह बजे संपन्न हो गया। प्रदेश के अड़तीस जिलों में यह चुनाव हुआ है। कमोबेश लगभग सभी जगह से छुटमुट विरोधाभासी खबरें सामने आई हैं। बात अगर मेरठ की हो तो मतदाताओं के रुझान को देखते हुए कहा जा सकता है कि मेरठ नगर निगम में कमल खिल रहा है। इसके अलावा मेरठवासी तेरह तारीख को मतगणना के दिन यह देखकर भी चौंक सकते हैं कि असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी ने पहली बार मेरठ की राजनीति का दरवाजा खटखटा दिया है। पार्टी के मेयर प्रत्याशी अनस कुरैशी नया चेहरा है और युवा भी। जिस तरह रोड शो में समर्थक अपना पैसा खर्च करके शामिल हुए, उसने निश्चित रूप से समाजवादी पार्टी के रोड शो को आईना दिखा दिया है। मतदान के बीच ही सपा प्रत्याशी सीमा प्रधान ने कहा है कि सत्ताधारी पार्टी के लोग मतदाताओं को धमका रहे हैं और पुलिस प्रशासन भाजपा का एजेंट बनकर काम कर रहा है। यह तानाशाही है, इसे हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। वहीं रालोद के वरिष्ठ नेता डॉक्टर राजकुमार सांगवान ने कहा है कि यह निष्पक्ष चुनाव नहीं है, सत्ता अपनी मशीनरी का इस्तेमाल करते हुए लोकतंत्र की हत्या कर रहा है।
मतदान की सियासी गर्मी को आज सूरज कुछ और ज्यादा बढ़ा रहा था। इस गर्मी ने मतदाताओं को घरों में कैद होने के लिए मजबूर कर दिया था। दोपहर तीन बजे तक मेरठ में करीब बयालीस फीसदी वोट ही पड़ पाए थे। धर्म व संप्रदाय की जैसी हवा चल रही है, उसे देखते हुए शुरू से ही कयास लगाए जा रहे थे कि भाजपा का कमल खिलेगा। दरअसल सपा रालोद गठबंधन ने भले ही हिंदू चेहरे के रूप में सीमा प्रधान को चुनाव मैदान में उतारा, लेकिन पार्टी की भीतर घाट को वह रोक नहीं पाई। शहर विधायक रफीक अंसारी, विधायक शाहिद मंजूर, पूर्व विधायक योगेश वर्मा ने सीमा प्रधान के चुनाव में अंतिम समय तक दूरी बनाए रखी। ये बात और है कि बसपा से निकाले गए योगेश वर्मा के लिए सपा के रास्ते अतुल प्रधान ने ही तय किए थे। रफीक अंसारी की पत्नी को टिकट पार्टी ने यह कहते हुए नहीं दिया कि वह हिंदू बाहुल्य इलाकों में वोट नहीं मांग पाएंगी और शाहिद मंजूर जिला पंचायत अध्यक्ष पद चुनाव में काटे गए नवाजिश के टिकट को भुला नहीं पाए हैं। दोनों ही बार पार्टी ने अतुल प्रधान की पत्नी सीमा प्रधान को नवाज दिया।
हार जीत के लिए निर्णायक मुस्लिम वोट जहां सपा की सीमा प्रधान, बसपा के हशमत मलिक, कांग्रेस के नसीम कुरैशी से पहले दिन से ही बटा नजर आ रहा है। माना जा रहा है कि अतीक अहमद हत्याकांड को मुस्लिमों का एक बार एक बड़ा वर्ग पचा नहीं पा रहा है। उनका सीधा मानना है कि अखिलेश यादव द्वारा भड़काए जाने के बाद ही सी एम योगी ने माफियाओं को मिट्टी में मिला देने की बात कही और फिर मिला भी दिया।
माना जा रहा है कि ऐसे हालात में मुस्लिम मतदाताओं को ओवैसी की पार्टी बेहतर विकल्प के रूप में नजर आ रही है और यही कारण रहा कि कई मुस्लिम इलाकों में अनस कुरैशी का चुनाव चिन्ह पतंग उड़ता नजर आया। हालांकि यह कयास कितने सही साबित होंगे यह तेरह मई की मतगणना और उसके सामने आए नतीजों के बाद ही पता चलेगा। आइए सुनते हैं सपा मेयर प्रत्याशी सीमा प्रधान को। उनके वाक्यों में राजनीतिक लोग हताशा साफ देख रहे हैं।
अभी हमें ऐसी सूचना जगह मिल रही है कि भी सत्ताधारी लोग जा जाकर लोगों पर दबाव बना रहे हैं और प्रशासन इनके इशारों पर काम कर रहा है। अभी फतेहपुर में जाकर अभी आप देख रहे हैं कि पुलिस प्रशासन bjp का एजेंट बना हुआ है। ये तरीका देखो हम चलने नहीं देंगे, तानाशाही है और ये लोकतंत्र है और लोकतंत्र में आज लोग अपने जो मतदान करने का अधिकार है ये बाबा भीमराव अंबेडकर जी ने हमें दिया। लोग इसे पर्व की तरह मना रहे हैं और अब मुझे लग रहा है शांति से लोग मतदान कर रहे हैं, लेकिन bjp के लोग इसे भंग करना चाह रहे हैं। वो अपनी हार से परास्त हैं, अपनी हार से नाकामी उन्हें दिखते हुए, इसलिए लोगों को bjp को और पुलिस वालों को अपना एजेंट बनाना पड़ रहा है। पुलिस उन्हें उस तक बहुत सारी जगह डरा रही है, लोगों को धमका रही है, तो इस तरीके से पुलिस प्रशासन काम कर रहा है।
आपने कोई शिकायत करी या करेंगे?
हाँ, शिकायत तो हमने करी है, अभी ट्वीट भी विधायक जी ने किया है कि कमी कई जगह ऐसा क्यों कर रहे हो भाई, लोकतंत्र में सबको हक है अपनी अपने मतदान करने का, सब लोग कहीं भी अपना वोट डालें, तो शांतिपूर्वक हम चाहते हैं शांतिपूर्वक मतदान हो और अपना जहाँ जिसका जो मन है इसे पर्व की तरह मनाए। ये लोकतंत्र का पर्व है और आपसी सौहार्द का पर्व है। तो मैं तो यही कहूँगी कि bjp तानाशाही और सत्ता का प्रयोग ज़्यादातर कर।
तो आपको क्या लग रहा है कि bjp अपनी हार देख रही है?
bjp अपनी हार से परास्त हो चुकी है, bjp इस टाइम हार चुकी है। चारों तरफ देखो साइकिल साइकिल चारों तरफ आप भी घूम रहे हैं, सुबह से रुझान आ रहे हैं, साइकिल इस टाइम जीतती नजर आ रही है। तो वो बौखलाहट है, वो पुलिस का उपयोग कर कर रहे हैं। जिस तरीके से हमारे लोग वोट ना करें, जिस तरीके से हमारे लोग डरें, तो इस तरीके से वो लोग पुलिस का पुलिस को आगे कर रहे हैं, तो ये उनकी हार निश्चित है। Thank you.
लगे हाथ रालोद के वरिष्ठ नेता राजकुमार सांगवान को भी सुन लीजिए।
देखो, नगर निकाय चुनाव इस समय आज मतदान हो रहा है दूसरे चरण का, और जो प्रदेश की जो प्रशासनिक मशीनरी है वो जो है सत्ता पक्ष के लिए काम कर रही है, तमाम बूथों को कैप्चर कर रही है, फर्जी वोट डलवा रही है, पुलिस अपना डंडा बजा रही है, जो गठबंधन के लोग हैं, जो सत्ता के खिलाफ वोट डालने वाली जनता है उनके साथ दुर्व्यवहार कर रही है, उनको वोट नहीं डालने दे रहे हैं। पुलिस खुद बूथ पे जाकर वोट डालने का काम कर रही है। ये लोकतंत्र की हत्या करने का काम कर रहे हैं। ये निष्पक्ष चुनाव नहीं है, ये सीधा सीधा जो नगर निकाय चुनाव है इस पे सत्ता जो है अपनी मशीनरी का इस्तेमाल कर रही है, लोकतंत्र की हत्या करने का काम कर रहे हैं।
इस खबर में फिलहाल इतना ही। खबरों से अपडेट रहने के लिए आप देखते रहिए First Byte dot T V. यह राजनीतिक विश्लेषण आपको कैसा लगा, अपनी राय जरूर बताइएगा। नमस्कार।